Subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel all about medicine में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा fluoxetine टेबलेट के बारे में, कैप्सूल के बारे में। यह एक एंटी डिप्रेसेंट दवा है। इस दवा का यूज़ क्या रहता है, इसके ब्रांड नेम्स क्या है, साथ ही इसके साइड इफेक्ट क्या रहते हैं और वीडियो के अंत में जानेंगे दोस्तों इस डोज और WARNINGS क्या है, जो जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। बहुत ही उपयोगी दवा है, लेकिन इसकी वार्निंग आप नहीं जानेंगे तो कुछ मिस कर जाएंगे। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि दवाओं की अधूरी जानकारी बहुत ही घातक होती है। मैं हूं आपका दोस्त mohit dadhich और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel all about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों, मेडिटॉक की इस सीरीज में आज हम बात करेंगे fluoxetine दवा के बारे में। यह एक एंटी डिप्रेसेंट medicine है जो S S R I selective serotonin reuptake inhibitor class की दवा है। यह कैप्सूल और टेबलेट दोनों ही फॉर्म में मार्केट में अवेलेबल है। साथ ही इसकी जो स्ट्रेंथ है 10 मिलीग्राम और 20 मिलीग्राम की उपलब्ध है। इसके ब्रांड नेम के बारे में अगर बात करते हैं तो यह मेडिकल स्टोर पर आपको Prozac, फ्लूटी, fludec, flunil आदि ब्रांड नेम से मिल जाएंगे और साथ ही अपने जेनरिक नाम fluoxetine hydrochloride नाम से भी आसानी से मिल जाएगी। अगर fluoxetine टेबलेट और कैप्सूल के यूज़ के बारे में बात करें तो सर्वप्रथम और सबसे ज़्यादा जो इसका प्रयोग डॉक्टर द्वारा किया जाता है वो एंटी डिप्रेसेंट के रूप में किया जाता है, डिप्रेशन को दूर करने के लिए किया जाता है। इस वीडियो से पहले एक और मैंने एंटी डिप्रेसेंट medicine Amitriptyline की वीडियो अपलोड किया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही ऊपर I card पर आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। और यदि आप इस चैनल पर नए व्यूअर हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो अपने channel YouTube all about medicine को जरूर Subscribe करें, जिससे आपको दवाओं के बारे में जानकारी मिल सके, और बेल आइकन को दबाएं जिससे लेटेस्ट अपडेट जो मैं अपलोड करता हूं वो आपको मिल पाए। बात करते हैं डिप्रेशन की। डिप्रेशन एक मेंटल डिसऑर्डर है जिसमें मरीज को लो एनर्जी मूड रहता है, उसका किसी भी वस्तु या घटना के प्रति उत्साह कम हो जाता है। साथ ही खुशनुमा माहौल में खुशी के पलों में भी मरीज अपने आप को खिंसा महसूस करता है। इस बीमारी को ट्रीट करने के लिए fluoxetine टेबलेट या कैप्सूल डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। साथ ही ओसीडी नाम की एक बीमारी है जिसे ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर कहते हैं। इस बीमारी में मरीज चीज़ों को तथा किए हुए कामों को भूल जाता है और बार-बार उसे रिपीट करता है, जैसे हाथों को बार-बार धोना, दरवाज़ा बंद होने के बावजूद उसको बार-बार देखना, साथ ही जो गैस का सिलेंडर घर में रखा जाता है उसकी नोब को चेक करना बंद है या चालू है, और अकेले बैठे-बैठे वन टू हंड्रेड तक काउंटिंग करना है, उसके आगे भी काउंटिंग करना, इसको ओसीडी डिजीज़ कहते हैं। और यह बीमारी 7 वर्ष से ब-, जो बच्चा है उससे शुरू होकर ओल्ड एज पेशेंट तक रहती है। इसको ट्रीटमेंट करने के लिए भी fluoxetine टेबलेट या कैप्सूल का प्रयोग किया जाता है। और यदि किसी व्यक्ति को ईटिंग डिसऑर्डर है, इस बीमारी में व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा खाना खाता है और उस खाना खाने की स्पीड अधिक रहती है और खाना खाने के तुरंत बाद उसको वॉमिटिंग हो जाएगी, जिसे आप मेडिकल टर्म में बुलिमिया नर्वोसा कहते हैं। और इस बीमारी में व्यक्ति के जो दांतों का इनेमल है या सफ़ेद परत है वो भी घिस जाती है। इसके ट्रीटमेंट में भी fluoxetine काफ़ी उपयोगी है। और यदि कोई व्यक्ति है वजन कम करने के लिए किसी भी प्रकार की डायूरेटिक ले रहा है, स्टिमुलेट ले रहा है, जिस कारण से उसको उल्टी दस्त हो रही है और शारीरिक कमजोरी आ गई है और साथ ही वो अपनी उल्टी करके अपना वजन कम करना चाहता है, जानबूझ के उल्टी करता है, तो उसको भी रोकने के लिए fluoxetine टेबलेट काफ़ी उपयोगी। महिलाओं में प्रीमेंस्ट्रुअल जो प्रॉब्लम होती है, यह समस्याएं महिलाओं में पीरियड आने के पहले होती है। महिलाओं में चिड़चिड़ापन रहना, उनको गुस्सा आना और डिप्रेशन की समस्या रहना, उस समय भी fluoxetine काफ़ी फायदेमंद है। और इस दवा का प्रयोग ऑफ लेबल एक यूज़ है, मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर यूज़ करते हैं। यदि किसी महिला और पुरुष का सामाजिक या व्यक्तिगत तनाव के कारण या बिजी रहने के कारण अपने हमराही पार्टनर के साथ शारीरिक संबंध बनाने की इच्छा नहीं होती, ना ही उसके बारे में वो सोचता है, तो उस समय उस व्यक्ति को fluoxetine टेबलेट दी जाती है, जिससे कि वो पर्टिकुलर स्ट्रेस से दूर हो जाता है। इसलिए इस टेबलेट को मूड एलिवेटर भी कहते हैं। साथ ही इस टेबलेट का कैप्सूल का प्रयोग पुरुषों में अर्ली इजेकुलेशन को रोकने के लिए किया जाता है। अर्ली इजेकुलेशन का मतलब आप समझ लीजिए शीघ्र पतन। लेकिन दोस्तों ये सिर्फ साइड में ट्रीटमेंट के सपोर्टिव नेचर के लिए दी जाती है, पर्टिकुलर उसके ट्रीटमेंट में यह यूज़ नहीं होती है। ऐसा नहीं कि आप में से कोई व्यक्ति इसको पर्टिकुलर ट्रीटमेंट के लिए यूज़ लेने लग जाए। अब दोस्तों इसके यूज़ जानने के बाद में बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के, क्योंकि बहुत ही अच्छी दवा है लेकिन इसके साइड इफेक्ट के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। किसी व्यक्ति को इसका साइड इफेक्ट रहता है, उसके नींद में डिस्टर्बेंस रहेगा, उसका खाना नहीं पचेगा, साथ ही मुंह में सूखापन सा लगेगा, एबनॉर्मल ड्रीम्स आएंगे, अजीब अजीब से सपने आएंगे, साथ ही दौरे पड़ सकते हैं, सीजर हो सकते हैं। और जैसा इसका यूज़ है ये सेक्सुअल मूड को एलिवेट करता है, लेकिन अगर इसका साइड इफेक्ट होता है तो सेक्सुअल डिसफंक्शन के लिए भी ये कैप्सूल जिम्मेदार रहता है। इसलिए दोस्तों इसे बहुत ही सावधानी से यूज करें और बिना डॉक्टर की सलाह से इसको यूज़ नहीं करें। ये या इनके अलावा भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम लगे तो तुरंत ही इस दवा का सेवन बंद करें और अपने डॉक्टर से मिल लीजिए, जैसे आपको फर्दर ट्रीटमेंट दिया जा सके। अब बात करते हैं दोस्तों इसके विड्रॉल सिंड्रोम की। इसका मतलब जब दवा को लेना बंद करते हैं तो आपको क्या-क्या परेशानियां हो सकती है, और ये समस्या सिर्फ उसी समय होगी जब आपको सडनली उस दवा को लेना बंद कर रहे हैं। जैसे आपने 25 दिन, 20 दिन या 15 दिन दवा को लिए और अगले दिन से इसको बंद कर दिया है तो आपको ये प्रॉब्लम्स हो सकती है। जैसे आपको एंजाइटी रहेगी, डिजीनेस आप रहेगा, साथ ही आपके सेंसेशन में चेंजेस आ जाएगा। ये सभी चीज़ें आपको विड्रॉल सिंड्रोम के रूप में मिलेगी। यदि आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाना चाहते हैं, इनको दूर रखना चाहते हैं, तो दवा को एकदम से बंद नहीं करें, ग्रेजुअली इसको डिक्रीज करें और बाद में इस सिंड्रोम से आप मुक्ति पा सकते हैं। अब बात करते हैं इसके डोज की।
क्या इसकी डोज रहनी चाहिए, साथ ही कुछ सावधानियां क्या रहनी चाहिए। इसकी जो दवा की डोज है सामान्यतः 10 मिलीग्राम और 20 मिलीग्राम की टेबलेट और कैप्सूल डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। इसको यदि आपको दिन में एक लेने के लिए सलाह दी गई है तो आपको रात में सोते समय इस टेबलेट को लेनी चाहिए, जिससे आपको बहुत ही अच्छा असर मिले। और इसको खाने के बाद में हमेशा लिया जाता है। और यदि इस दिन में दो बार लेने के लिए आपको कहा गया है तो सुबह खाने के बाद में और दोपहर में पाँच, दोपहर मत कहो आप इवनिंग कह लो, इवनिंग में पाँच बजे के लगभग आप इसको खाने के बाद में ले सकते हैं। और यदि कई ओसीडी की जो बीमारी है सात से आठ साल के बच्चे तक शुरू हो जाती है, अगर प्रिस्क्राइब किया है किसी पीडियाट्रिशियन डॉक्टर ने, तो आप उन्हें भी खाने के बाद ये दवा दें। और एक चीज़ विशेष तौर से ध्यान रखें, जब भी यह दवा बच्चों को या किशोर अवस्था जो 25 की उम्र के करीब है उनको दी जाती है तो शुरुआती दिनों में उनका विशेष तौर से ध्यान रखें, क्योंकि यह दवा सुसाइडल थॉट को इंक्रीज करती है। उनके दवा लेने के बाद में सुसाइडल थॉट्स आते हैं, ऐसा नहीं हो कि वो अपने आप को कुछ नुकसान पहुंचा ले और कुछ समय बाद ये हैबिचुअल हो जाती है। इस ये दोस्तों डोज और वार्निंग दोनों मैंने बताई है, विशेष तौर से आप इस चीज़ का ध्यान रखें। ये पूरी डिटेल थी fluoxetine capsule और टेबलेट के बारे में।
उम्मीद करता हूँ आपको कोई सारी नई जानकारी मिली होगी, वीडियो आपको जरूर से पसंद आया होगा। और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो जरूर से इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को Subscribe नहीं किया हो तो नीचे देखिए रेड बटन को दबाकर जरूर से Subscribe कर दें और जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिले, सबसे पहले वीडियो देख पाएँ। आप तो अपने दोस्त mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.